धनु_राशि वाले जातक निन्यानवे सालों बाद बन रहा है ऐसा मौका, एक साथ तीन सुखों की प्राप्ति होने वाली है। आने वाला सप्ताह यानी कि कल से नए सप्ताह की शुरुआत हो रही है। 17 अप्रैल से 23 अप्रैल सात दिन कैसे रहेंगे, क्या परिवर्तन क्या बदलाव देखने को मिलेगा, यही जानेंगे। तो नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Dhanu Ki Duniya में। धनु_राशि वाले जातकों के लिए ये सात दिन कैसे रहेंगे, साप्ताहिक राशिफल के बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। ग्रह नक्षत्रों की क्या चाल है, कैसे परिवर्तन हुए हैं, इसका असर आपको क्या देखने को मिलेगा, इन सारी बातों के बारे में चर्चा करेंगे, जानेंगे हम लोग। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दोस्तों से, भाई बंधुओं से, मित्रों से, माताओं से, बहनों से हाथ जोड़कर विनम्र निवेदन है कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे हमारे पहली बार आए हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की और जानते हैं ये सात दिन आपके जीवन के कैसे रहेंगे, क्या परिवर्तन क्या बदलाव लेकर आएंगे ये सात दिन आपके लिए। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, जातकों के लिए सप्ताह कई जगहों से देखें तो मिला जुला साबित होने वाला है। इस सप्ताह इस राशि के जातकों को अपने व्यवहार पर बहुत ज़्यादा नियंत्रण रखने की सलाह दी जाती है, क्योंकि उन्हें लोगों की छोटी-मोटी बातों पर गुस्सा आ सकता है। कार्यक्षेत्र में मिले हुए टारगेट समय पर पूरे हो सके, इसके लिए आपको विशेष रूप से अपने सीनियर और जूनियर को मिलाकर चलना होगा। परिवार एवं आर्थिक स्थिति सामान्य रहने वाली है। नौकरी पेशा लोगों को अतिरिक्त आय की प्राप्ति होगी, लेकिन सुख सुविधाओं से जुड़ी चीज़ों पर खर्च भी खूब होगा। कारोबार जो है अपेक्षा से कम होगा लेकिन लाभ देगा। कारोबार जो है, काम जो है थोड़ा सा कम दिखाई देगा, पर आपको लाभ देने वाला रहेगा। सप्ताह के उत्तरार्ध में लंबी या छोटी दूरी की यात्रा के योग भी बन रहे हैं। इष्ट मित्रों या परिवार संग अचानक से पर्यटन या तीर्थाटन का कार्यालय जो कार्यक्रम बन सकता है। कहीं घूमने जाने का कार्यक्रम प्रयोजन आप लोग बना सकते हैं किसी तीर्थ स्थान पे। दोस्तों, इस दौरान परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी में जुटे छात्रों को अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। युवा वर्ग किसी नई विधा को सीखने के लिए, कुछ नई विद्या सीखने के लिए शुरुआत या फिर किसी खेल का हिस्सा बन सकते हैं। युवाओं के लिए इस सप्ताह ये कुछ नया देखने को ये मिलने वाला है। इस सप्ताह आपको स्वयं की सेहत के साथ घर के बुजुर्ग महिलाओं की सेहत का भी खूब ख्याल रखने की सलाह दी जाती है। प्रेम संबंध सामान्य रहने वाला है। लव पार्टनर के साथ प्रेम और सामंजस्य बना रहेगा। दाम्पत्य जीवन सुखमय आपका बना रहेगा। दोस्तों, साथ ही साथ आपको हमारी सलाह रहेगी कि प्रतिदिन देवी दुर्गा चालीसा की पाठ करिए। माता रानी की कृपा आपके ऊपर बनेगी। जरूरतमंद लोगों को जो है सतंजा दान करिए, सात अनाज का चीज़ होता है वो दान करिए, आपके लिए अच्छा रहेगा, शुभ रहेगा। आगे बढ़ते हैं। इस सप्ताह कोई ऐसा काम अपने हाथ में लेने से बचें जिसे आप बेहतर तरीके से कर पाने में खुद को असमर्थ पाते हों, अन्यथा असफल होने पर आपको अपमान झेलना पड़ सकता है। साथ ही साथ अपनी वाणी और व्यवहार पर नियंत्रण रखें, अन्यथा आपको न सिर्फ परायों का बल्कि अपनों का भी विरोध झेलना पड़ सकता है। दोस्तों, इस सप्ताह पैसों की तंगी बनी रहेगी, उस पर भी आपकी जो है मरम्मत या किसी के इलाज की चुनौती आपके लिए परेशानी का सबब बन सकती है। हालांकि कठिनाइयां भरे इस समय में आपको कोई जो है मित्र काफ़ी आपकी मदद करेगा, मददगार साबित होगा। व्यवसाय से जुड़े लोगों को दोस्तों इस सात दिनों में किसी भी योजना में धन निवेश करते समय बहुत सावधानी बरतनी है। साझेदारी में व्यापार करने वाले लोगों को धन का लेन देन सोच समझ कर करना होगा। प्रेम संबंध में किसी तीसरे व्यक्ति की एंट्री आपके रिश्तों को में दरार डालने का काम कर सकती है। ऐसे में किसी भी मसले को विवाद के बजाय संवाद से सुलझाने का प्रयास करिए। विवाद ना हो, संवाद से निपटाएं बात तो बेहतर रहेगा। मुश्किल से भरे समय में जीवन साथी आपका संबल बनेगा, आपकी मदद करेगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, कार्यक्षेत्र में आपको सीनियर और जूनियर का पूरा सहयोग मिलेगा, जिसके चलते आपके खिलाफ साजिश रचने वालों को मुंह की खानी पड़ेगी। सोचे हुए काम समय पर पूरे होने से आपके भीतर एक अलग सी सकारात्मक ऊर्जा बनी रहेगी। इन सात दिनों में अचानक से किसी बड़ी धनराशि प्राप्त होने के भी योग बन रहे हैं। लंबे समय से कर्ज नहीं चुका पा रहे थे, वो भी आप चुका पाने में कामयाब रहेंगे। नौकरी पेशा लोगों की आय के अतिरिक्त स्रोत बनेंगे। भूमि भवन से जुड़े विवाद को कोर्ट कचहरी के बजाय खुद से निपटाने का प्रयास करना चाहिए, आपके लिए बेहतर रहेगा। सप्ताह के उत्तरार्ध में संतान से जुड़ी कोई बड़ी उपलब्धि आपकी खुशियों का जो है और सम्मान का कारण बनेगी। इस दौरान किसी प्रभावी व्यक्ति से मुलाकात होगी, किसी जिसकी मदद से भविष्य में किसी बड़े लाभदायक योजना से जुड़ने का अवसर भी आपको प्राप्त होने वाला है। प्रेम संबंध में मधुरता बनी रहेगी। लव पार्टनर के साथ नजदीकियां बनेंगी। जीवन साथी के साथ क्वालिटी टाइम बिताने के अवसर भी आपको प्राप्त होंगे। सेहत जो है सामान्य बना रहेगा। जातकों को अपने किसी भी काम में लापरवाही या आलस्य करने से बचना होगा, अन्यथा पास आई सफलता आपसे छिटक कर दूर जा सकती है। कार्यक्षेत्र में अपने समय और ऊर्जा का सदुपयोग करते हुए अपना शत प्रतिशत देने का प्रयास करें। यदि आप लंबे समय से रोजी रोजगार के लिए भटक रहे थे और आपको कोई अवसर प्राप्त हो, होता है तो उसे हाथ से बिल्कुल भी न जाने दे, अन्यथा बाद में आपको पछताना पड़ सकता है।
मध्य में अचानक से कुछ एक बड़े खर्चे आ सकते हैं, जिसके चलते आपका बजट गड़बड़ हो सकता है सप्ताह के मध्य में। व्यवसाय से जुड़े लोगों को बाजार में अपनी साख को बनाए रखने के लिए अपने कंपटीटर से कड़ा मुकाबला करना पड़ेगा। पढ़ने लिखने वाले छात्रों को का जो है मन पढ़ाई से उचट सकता है। हालांकि सप्ताह के उत्तरार्ध में उन्हें कोई शुभ सूचना भी सुनने को मिल सकती है। कामकाजी महिलाओं को जो है इस समय अपने कार्यक्षेत्र और घर के बीच तालमेल बिठाने में कुछ एक मुश्किलें आएंगी। सेहत संबंधी समस्याएं भी परेशान कर सकती हैं, इसका बड़ा कारण बन सकती हैं। प्रेम संबंध के दृष्टि से ये सात दिन सामान्य रहेगा। कठिन समय में आपका लव पार्टनर आपका मदद करेगा, आपका साथ देगा। वैवाहिक जीवन सुखमय बना रहेगा। प्रतिदिन कोशिश करें कि शिवलिंग पर कच्चा दूध चढ़ाएं तो आपके लिए बेहतर रहेगा। इस सप्ताह आप जब तक एक समस्या का समाधान निकाल निकालेंगे तब तक एक और समस्या आपके सामने खड़ी हो जाएगी। हालांकि राहत की बात यह है कि किसी भी कठिन परिस्थिति में आपके परिजन और मित्र आपके साथ तन मन और धन के साथ मदद करने के लिए खड़े रहेंगे। नौकरी पेशा लोगों के लिए ये सात दिन व्यस्तता भरा रह सकता है। कार्यक्षेत्र में अपने विरोधियों से सावधान रहें, क्योंकि वे आपके काम में अड़चने डालने की कोशिश कर सकते हैं। सप्ताह के मध्य में करियर या कारोबार के सिलसिले से लंबी दूरी की यात्रा संभव है। यात्रा सुखद एवं लाभप्रद साबित होगी। यदि आप लंबे समय से भूमि या भवन में धन निवेश करने की सोच रहे थे तो आपके यह यह कामना जो है यह इस सप्ताह पूरी हो सकती है। हालांकि ऐसे करते समय अपने शुभचिंतकों की सलाह जो है अवश्य ले लीजिएगा। यदि आप किसी के सामने अपने प्रेम का इजहार करने की सोच रहे थे तो इसके लिए उचित समय का इंतजार करें, अन्यथा जल्दबाजी में बनी बात बिगड़ सकती थी बिगड़ सकती है। कोई भी ऐसा काम मत कीजिएगा जिससे आपका आने वाला समय खराब हो। किसी को प्रपोज करना चाहते हैं, किसी के कोई पसंद करते हैं किसी को, तो थोड़ा सा वक्त है अभी रुक जाइए, उसके बाद धीरे धीरे चीज़ें ठीक हो जाएंगी। तब अभी जो वक्त है आपके लिए इस मामले के लिए अच्छा नहीं है। कुल मिला के देखें तो ये वक्त बढ़िया अभी का नहीं है। दोस्तों, वाणी पर नियंत्रण रखें, अन्यथा व्यवहार पर बहुत असर पड़ेगा इसका। दूसरे से व्यवहार आपका गड़बड़ हो सकता है, खराब हो सकता है। आपको इस बात का पूरा ध्यान रखना होगा। आपकी बात से बात बनेगी और आपकी बात से ही बात बिगड़ेगी। इसलिए दोनों की छोटी मोटी बातों को लेकर वाद विवाद करने के बजाय उसे इग्नोर करने का प्रयास करें, आपके लिए बेहतर रहेगा। सप्ताह के शुरुआत में अचानक से कुछ बड़े खर्चे आपका बजट गड़बड़ कर सकते हैं। कार्यक्षेत्र में जो है कामकाज की अधिकता आपके जो है स्वभाव में चिड़चिड़ापन ला सकती है। पैतृक संपत्ति की प्राप्ति में दिक्कतें आ सकती है। सप्ताह के उत्तरार्ध में आपको भूमि भवन से जुड़ी मामलों में मामलों को सुलझाने में खूब भाग दौड़ करनी पड़ सकती है। कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाने पड़ सकते हैं। सेहत की दृष्टि से यह समय आपके लिए सही नहीं कहा जाएगा। कोई पुराना बीमारी उभरने से, मौसमी बीमारियों के आ जाने से शारीरिक समस्याएं, शारीरिक कष्ट आपको देखने को मिलेगा। यदि आप लंबे समय से अपने करियर या कारोबार को लेकर अच्छे समय के आने का इंतजार कर रहे थे तो यह सप्ताह वह खत्म हो जाएगा। किसी मतलब यानी कि आपकी प्रतीक्षा पूरी हो जाएगी। किसी प्रभावी व्यक्ति या मित्र की मदद से रोजी रोजगार की कामना आपकी पूरी हो जाएगी। व्यवसाय के विस्तार की योजना साकार रूप से लेते हुए नजर आएंगे आप। सप्ताह के मध्य में धन लाभ के अवसर भी आपको प्राप्त होंगे। व्यवसाय से संबंधित की गई यात्राएं सुखद एवं मनचाहा लाभ दिलाने वाली रहेंगी। भूमि भवन के क्रय विक्रय से कई जातकों को लाभ भी मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इस सप्ताह सोचे हुए काम को पूरा करने के लिए अतिरिक्त परिश्रम और प्रयास करना पड़ सकता है। कार्यक्षेत्र में उन लोगों से सावधान रहें जो आपके काम में अक्सर अड़ंगे डालने का प्रयास करते हैं। यदि आप मनचाही जगह पर तबादले या नौकरी में बदलाव के लिए प्रयासरत हैं तो आपको उसके लिए थोड़ा और इंतजार करना पड़ेगा। कोर्ट कचहरी में चल रहे मामलों को बातचीत के जरिए बाहर ही सुलझा लेना आपके लिए बेहतर रहेगा, अन्यथा चीज़ें लंबी खिंच सकती है। इससे भविष्य में आपके लाभ के बजाय नुकसान की आशंकाएं बनती हुई दिखाई दे रही हैं। तो ये सब सोच समझ कर करिएगा इस सप्ताह। दोस्तों, इस सप्ताह उपाय करिएगा, मंगलवार के दिन हनुमान जी को सिंदूर का चोला चढ़ाएं चढ़ाइएगा और प्रतिदिन उनकी पूजा करके सुंदरकांड का पाठ करिएगा। सुबह सुबह गणेश जी का आशीर्वाद लेके किसी भी काम के लिए घर से निकलिएगा। इससे आपके जो है जो भी मनोकामनाएं हैं, जिस काम के लिए आप जाएंगे वो पूरा होगा। बजरंगबली की कृपा से आपको ये सप्ताह मंगलमय बीतेगा। तो दोस्तों, यही था यह सप्ताह आपके लिए कैसा रहेगा, इस वीडियो में हम लोगों ने यही जाना। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दें। चैनल पे हमारे पहली बार आए हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए मिलते हैं आप सभी से एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, मुस्कुराते रहें, आसपास सफाई रखें, घर वालों का ख्याल रखें, साथ ही साथ अपना भी ख्याल रखें। यह सप्ताह आपके लिए मंगलमय बीते, शुभ बीते, अच्छा बीते, यही कामना करते हैं। जय श्री राधे, जय भोलेनाथ, हर हर महादेव, बम बम भोले।